हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Arpana. आप सब लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं शेयर करती हूं आप लोगों के साथ कुछ health tips, साथ ही हम बात करते हैं बीमारियों के बारे में, कैसे उनके सिम्टम्स के साथ डील किया जाए एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली homeopathy कैसे आपको मदद कर सकती है। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे फ्लू या इन्फ्लुएंजा के बारे में और homeopathy की कौन सी बेस्ट मेडिसिन है जो ऐसे कंडीशन में आपको मदद कर सके। तो दोस्तों, टॉपिक शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर दबा दें ताकि आप अपडेटेड रहें with the latest videos and with the timings of the live consultations. तो चलिए शुरू करते हैं आज का topic, influenza and the best homeopathic medicines. तो दोस्तों, ये जो फ्लू या इन्फ्लुएंजा है, तो ये जो फ्लू का वायरस है ये सबसे ज़्यादा इस मौसम में, विंटर्स जब शुरू होने वाला होता है, इस मौसम में सबसे ज़्यादा ये पनपता है। यानी कि नवंबर के बिगिनिंग में इसमें हम सबसे ज़्यादा देखते हैं कि इन्फ्लुएंजा के केसेस हो रहे हैं। रीज़न क्या है कि ठंड आती है और हम लोग अपने खिड़की दरवाजे सब कुछ बंद रहते, बंद रखते हैं, तो क्लोज्ड एटमॉस्फेयर में हम लोग रह रहे हैं जिसमें ये वायरस ज़्यादा पनप रहा है ऑफिस प्लेसेस में या जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, क्योंकि वो बंद होता है चारों तरफ से, और ये जो वायरस है ये बहुत ही ईजिली एक इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी इंसान में ये फैल सकता है। तो इसके क्या-क्या लक्षण होते हैं, क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं? तो फीवर आ सकता है। फीवर के साथ-साथ आपको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है जिसमें आपका गला खराब होना, गले में खराश होना, खांसी होना, खांसी सूखी हो सकती है, बलगम वाली हो सकती है, छींके आना, सर में दर्द होना, बॉडी में पेन होना, कभी-कभी गैस्ट्रिक सिम्टम्स भी साथ में हो जाते हैं, पेट में दर्द होना, डायरिया होना, लूज मोशंस होना, नोजिया जैसा लगना। तो ये कुछ इसके साइन एंड सिम्टम्स होते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि अगर फ्लू का सीज़न है तो क्या-क्या एज अ प्रिकॉशन हम इसके लिए ले सकते हैं ताकि हम अपना बचाव कर सकें, और फिर homeopathic medicine के बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहला, हाइजीन को मेंटेन करना है। अगर आप फ्लू से सफ़र कर रहे हैं तो आपको मेक श्योर करना चाहिए कि आप अपने साथ एक हैंडकरचिफ आप का इस्तेमाल करें जब भी आप छींक रहे हैं, और जो भी डिस्चार्जेस हो रहे हैं तो वो उससे दूसरे हेल्दी इंसान को इफ़ेक्ट ना हो, इस बात का ध्यान रखना है। अगर आपको फ्लू हो गया है तो गार्गल्स करना, नमक पानी के गरारे करना, ये बहुत अच्छा है। गले में जो खराश होती है इससे आपको रिलीफ मिलता है। इसके साथ साथ आप जो चाय आप पीते हैं उसमें आप अदरक और तुलसी मिला के आप ले सकते हैं, इससे भी जो गले की खराश है इसमें आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। सोर थ्रोट में आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। आप सूप पी सकते हैं, सूप में जो काली मिर्च का पाउडर होता है उसको ज़रूर डालें। और अगर आप नॉन वेजिटेरियन अगर हैं तो आप चिकन सूप भी ले सकते हैं। चिकन सूप, चिकन ब्रॉथ भी ऐसे कंडीशन में बहुत हेल्पफुल है। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि homeopathy की कौन सी मेडिसिन है जो ऐसे कंडीशन में आपको मदद कर सकती है।
तो दोस्तों, हमारी जो सबसे पहली मेडिसिन है वो है gelsemium. Gelsemium में हम क्या देखते हैं कि फीवर आता है और जो स्पाइन है, स्पाइन में ऐसा लगता है ठंड अप एंड डाउन ठंड लग रही है, ऐसी एक फीलिंग होती है। इसके साथ साथ सर में दर्द बहुत ज़्यादा होता है, नाक में से पानी बहता रहता है पर कोई जलन नहीं होती है, ब्लैंड डिस्चार्ज होता है। नाक में से आपका पानी बह रहा है पर उसमें किसी प्रकार की कुछ जलन नहीं है। सर बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा है, पूरे बॉडी में आपको बॉडी एक हो रहा है, वीकनेस की फीलिंग हो रही है। तो अगर ऐसे सिम्टम्स है तो फ्लू के लिए gelsemium एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। gelsemium को थर्टी पोटेंसी में लिया जा सकता है, पाँच पाँच गोली दिन में तीन बार या चार बार, जिस प्रकार के आपके सिम्टम्स है उस हिसाब से आप इसको लेते हैं तो आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। दोस्तों, नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है arsenic album. Arsenic album में हम क्या देखते हैं कि फ्लू के साथ साथ अगर आपको कुछ गैस्ट्रिक सिम्टम्स भी हो रहे हैं, जैसे कि आपको लूज मोशंस हो रहे हैं, उबकाई आ रही है, बेचैनी बहुत ज़्यादा है और थोड़े थोड़े थोड़ी थोड़ी देर में पानी पीते जा रहे हैं, एक बारी में पानी नहीं पीते, घूट घूट पानी पीते जा रहे हैं, बेचैनी बहुत ज़्यादा है, नाक में से जो पानी बह रहा है उसमें जलन हो रही है। तो एक होता है नाक में से पानी बहना जिसमें कि आपको किसी प्रकार की कोई जलन नहीं हो, जैसा मैंने अभी gelsemium में बताया, और आर्सेनिक में जिसमें जलन होगी तो क्या होगा, जो आपके नोज के एंड्स होते हैं इसमें क्रैक्स पड़ जाते हैं, फिर इसमें जलन होने लगती है और ऐसे यहाँ पे दरारें पड़ जाती हैं और आप बार बार जब नाक अपना पोंछते हैं तो फिर आपको फील होता है कि एक जलन का महसूस हो रहा है। तो जो ऐसे जलन वाला अगर डिस्चार्ज हो गैस्ट्रिक सिम्टम साथ में, तो arsenic album थर्टी पोटेंसी में पाँच पाँच गोली दिन में तीन बार या चार बार, जिस प्रकार के सिम्टम्स है उस हिसाब से आप इसको ले सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है बहुत ही यूजफुल dulcamara. Dulcamara स्पेशली जो ये विंटर सीजन में प्रॉब्लम हो रही है इस पे बहुत अच्छा काम करेगी। डैम्प सीजन यानी कि जब नमी होता है मौसम में, तब कई बारी हम देखते हैं कि सर्दियों के दिनों में जब बारिश होती है तो उस मौसम के लिए भी, उस कंडीशन में भी जो dulcamara मेडिसिन है ये बहुत अच्छा काम करेगी। तो dulcamara में हम क्या देखते हैं कि जो फ्लू के सिम्टम्स होते हैं उसके साथ साथ आंखें एकदम सूजी हुई सी रहती हैं, आंख एकदम से लाल लाल हो जाता है और इसके साथ साथ पसलियों में भी दर्द होता है। जब खांसे तो पसलियों में पूरा पेन हो और एक्यूट स्टेज यानी जब एकदम आपको फ्लू का एक्सपोजर हुआ और बिल्कुल जो एक्यूट स्टेज में है प्रॉब्लम, तो ऐसे कंडीशन में dulcamara मेडिसिन बहुत अच्छा आपको मदद कर सकती है। दोस्तों, जो नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है वो है kali bi. Kali bi में हम क्या देखते हैं कि जो बलगम है वो इजीली नहीं बनता है, बलगम बिल्कुल लेस वाली बलगम बनती है जिसको कि आप एकदम से निकाल नहीं पाते हैं। आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट आपको लगाना पड़ता है तब जाके बलगम निकलता है और बलगम जो निकलेगा वो येलो येलो कलर का स्ट्रैंड्स में बलगम निकलता है और इसके साथ साथ गले में आपको दर्द, गले में खराश, इस प्रकार के सिम्टम्स आपको रहते हैं, तो kali bi मेडिसिन आपको मदद कर सकती है। दोस्तों नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है spongia. spongia में हम क्या देखते हैं, फ्लू के साथ साथ जो खांसी है वो सूखी खांसी होती है, तो कोई बलगम नहीं होगा, सूखी खांसी होगी और जब आप खांसते हैं तब आपके पूरे छाती में दर्द हो जाता है, पूरा जो मसल्स हैं वो दर्द करने लगते हैं, मांसपेशियां पूरी आपकी दुखने लगती है और बिल्कुल ड्राई टाइप ऑफ खांसी है, तो spongia आपको मदद कर सकती है। तो दोस्तों ये थी हमारी मेडिसिन इन्फ्लुएंजा के लिए। मैं उम्मीद करती हूँ कि अभी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया influenza and the best homeopathic medicine, आप लोगों ने इस इन्फॉर्मेशन को पसंद किया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स, फैमिली, सब लोगों के साथ, ताकि बाकी लोग भी इस इन्फॉर्मेशन का बेनिफिट उठा सके। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो में ज़रूर कॉमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग मेरे से अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं अपने किसी भी मेडिकल कंडीशन के लिए तो मेरे ऑफिस का WhatsApp नंबर दिया हुआ है seven zero triple one four double zero double two. इस नंबर पे आप लोग केवल WhatsApp के थ्रू मैसेज भेज सकते हैं, आप लोगों को अपॉइंटमेंट की सारी डिटेल्स मिल जाएगी। अगर आप लोग डायरेक्टली मेरे से फ़ोन पे बात करना चाहते हैं तो CallMe4 App का इस्तेमाल कर सकते हैं और डायरेक्टली मेरे से बात कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching.